अमल तुम ठीक हो ना मैं ठीक हूं मुझे क्या होना है मुझे लगता है कि इतने सखम खाने के बाद उसे अब दर्ट का एसास ही नहीं होता शाहिए जिन्देगी की ठोकने खाने की आद ही हो गई हुगे हुगे अमल तुम ऐसी बात है मत कर तुम देखना वक के सासा सब ठीक हो जाएगा वक्त वक्त से बड़ा जालम कोई नहीं होता इतना दर्द इतने दुख देता है कि आपसे आपकी मासूमियती छीन देता है और अन्यमेज मैं चलती हूँ तुम भी रस कर लो तुटनाइट सुमीच्राइट पयाला वह बहुँ कोला अन्यमेजर्द तुम अरने देता है करते हैं, आपकरी आपकी आपनाओ आपकरी आपकर बावा बात मॉथ जालै तुम्हें जगाया, क्यों नहीं? तुम्हें जगाने के कोई फायदा ही नहीं है तुम्हें होश में आना होगा तो तुम खुद ही आजाओगे प्रॉब्लम क्या है आगा? रात को भी अजीब तरह से बात करके सुए थे सुबा उठे हैं, फिर मूट खराब है, क्या हुआ है? तुम्हारी क्या प्रॉब्लम है? जानती हो ना तुम अच्छी तरीके से कल क्या किया तुमने सुनी आउंटी के साथ? फिर सुनी आउंटी के एससास की वज़ा से मूबनाव है बता सकते हैं के मैंने अब क्या किया एं? कल सब के सामने, बीच मजमे में तुमने सुनी आउंटी से कंगन उतरवा ली उनकी इतनी इंसल्ट की, क्या ये कम है? स्जूज मी? सुनी आउंटी के कंगन ये के मेरे कंगन है इन पर मेरा हख है बासर मुझे सोनिया अंटी ने खुद बताया था कि ये कंगन नौशीन अंटी के थे तुम्हारी असली माखे मेरी सास के थे उनके नहीं है Enough वो कंगन जिसके भी थे अगर वो सोनिया अंटी ने पहने थे तो वो उन्हीं के हो गए पीच में सबके सामने उनकी इतनी इंसल्ट करने की तुम्हें कोई जरूरत नहीं थी बस मैं तुम्हें एक बात कहना चाहता हूँ नीचे जाओ सोनिया अंटी को उनके कंगन वापस करो नहीं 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 हर्किस नहीं पास मैं तो यह कभी भी उन्हें वापस नहीं करूँ तुम्हें जो करना है ना तुम कर लो ठीक जैसी तुम्हारी मर्जी फिर बात में मैं जो करूँगा उस पर शिक्पा मत करना हूस हम तुम्हें करूँ मत Whats song मेडम तुम तुम यहां क्या कर रहे हो क्या हो गया मेडम ड्यूटी कर रहा हूं ड्यूटी क्या हुआ कहीं उसे डर तो नहीं रही है मैंने तुम जैसे जानवरों से डरना छोड़ दिये अब जाओ यहां से दिलशाद मेडम ने मुझे जहीन साब की सिक्यूर्टी पे लगाया है अब जहां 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 जहीन साब होंगे उनका गार्ड उनके साथ साथ होगा क्या समझी मैं सब समझ रही हूँ लेकिन तुम भी एक बात याद रखना अगर तुमने यहां पर कुछ में करने की कोशिश की ना तो मेरे पास तुम्हारे खिलाफ थबूत तयार है सुबूत मेरे खिलाफ तुम यहां क्या कह रहे है और क्या कह रहे थे अमल से कुछ नहीं मैं तो अपनी ड्यूटी कर रहा हूं जैसे तुम यहां अपनी ड्यूटी कर रहा हूं समझ आ गई यह समझाओं तुम्हारी तरह मूठा कर नी आया है यहां तुझे को मैं समझाता हूँ रेहान, जाने दो इसे, वैसे भी इसके होने ना होने से कोई फक्ट नहीं बढ़ता, ये बस मेरी कहने का एक मामूली सा किरदार है, चलो तुम लोग इंज्वाय करो, ये मामूली सा किरदार अपनी डूटी पे जा रहा है है, हमार डून परे, मेरी अब इस पर नजर रहेगी ये अब तुम्हे कोई नुपसान नहीं पंचा पाएगा, मुझ अब इसकी कोई परवान है, बस में हाडना नहीं चाहती, जीते जी, तुम कभी हाड नहीं साती, I mean, तुम्हारा ये दोस्त, तुम्हारे साथ है, मैं जानती हूं मेरे दोस्त, अच्छा, मैं तुमसे कुछ क तुम थे जॉड़ ने का फैसला वापस ले लो, मुझे तुम्हारी जरूरत है, मुझे तुम्हारी जरूरत है, मुझे एक दोस्त की शरूरत है, प्लीज रेहность. है लाव तुम्हार याई धिया हूं, अपनी का ओड़ेट सेल रहा है, और डोट वरिया हूं. मैं यहीं तुम्हारी हर मुश्किल में तुम्हारे साथ रम्द मैं मुश्किल वक्त में भागने वालों में से नहीं और यह बात तो में अची तरह गानती है थैंक यू अच्छा में दिश्वाद बैंडम से मिल के आता शुर तुम्हारी हुआ मखबूल मखबूल कहां मर गयों मैंने तुम्हे काहाता कॉफी लाने के लिए मखबूल बाहर क्या हुआओ था पाजार कुछ लेने के लिए इसलिए मैं लेकर आगे कॉफी इतना बड़ा ब्लंडर करके भी तुम मेरे सामने खड़ी हो शरम नहीं आती तुम्हें अगर रिष्टों का एहसास करना ब्लंडर है तो मुझे अफसोस है आपकी सोच पर सोनिया मैकवे बापा ये क्या कर रहे हैं तुम्हारा लिहाज और एतराम का आंगिया तुम सोनिया और मेरे बीच में कैसे आए अगर आप अदब तहजीब लिहाज की बात कर रहे हैं तो आपने हाथ उठाने की कोशिश क्यूंकि पासल रहने दो पिटा बात को मसीद मत अच्छा सुनिया बेगम पहले आग लगाती हो और फिर खुद ही बुजाती हो मैंने कोई आग नहीं लगाई कासिम साब तो फिर क्यों दी मेरे दुश्मन की बेटी को खांदान की निशानी तुमारी जुरत कैसे हुई इस लड़की को कंगन देने की मुझ से पूछे बग मिल गई तुम्हें खुशी मिल गई तुम्हें तसली सुनिया अंटी को रुला कर मुझे अफसोस होता है कि तुम मेरी चॉइस थी नहीं तुमने रात को सुनिया अंटी से कंगन मांगे होते और नहीं ये तमाशा होता तुमारी छोटी सी जिद्ने इतना बड़ा हंगामा खड़ा कर दिया सुनिया अंटी सुनिया अंटी सुनिया अंटी पूरा घर कंगन के पीछे लड़ा है मेरी परवा है किसी को, हाँ, ड्राइवर, गाड़ी निकालो, मुझे रहना ही नहीं है इस कैथ खाने में, हाँ जाना है तो जाओ, लेकिन एक बात याद रखना, मैं तो में लेने ही नहीं आँगा, ड्राइवर, गाड़ी निकालो,